स्टूडेंट्स आज हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक है और वो है किंग्डम सिस्टम्स तो इसमें हमने पढ़ना किया है हमने इसमें डिटेल देखनी है कि शुरु शुरु में कौन सी किंग्डम्स मजूद थी और कौन कौन सा किंग्डम्स सिस्टम किस तरह से मार्जे बजूद में आया या बनाया गया तो कौन कौन से ब्यारोजिस्ट थे जिनने निव किंग्डम्स को मतारफ करवाया तो आज हम देखेंगे टू टू फाइव किंग्डम्स क्लासिफिकेशन सिस्टम्स ठीके तो इसमें आज हम पहले नमबर पे जो टू टू पिक डिसकस करेंगे वो है टू किंग्डम्स सिस्टम्स दो किंडम थी ये ये सबसे पहला वो सिस्टम है क्लासिफिकेशन का जिसके अंदर सिर्फ दो और दो किंडम रखी गई थी एक थी प्लांटी और दूसरी थी एनेमीलिया तो प्लांटी प्लांट में यू क्रियोटिक प्रो क्रियोटिक यूनिसेललर और मर्टी सेलुडर वो और अरगनिजम्स रखे गए जो के अर्टो ट्राफिक बहीर शो करते थे हैंविंग प्रोडियूसर्स और हैंविंग दियर ओन फूड रिसोर्सी और केटागराइज्ट इन प्लांटर किंग्डम ठीक है सेकंड जो किंग्डम थी वो थी एनिमल टीडम एनिमल किंग्डम तो इसमें यूनिसेललर मर्टी सेललर प्रोक्रियोटिक और आइट सर्थ यूक्रियोटिक modern type of organisms are placed in animal kingdom and then after a few years period of time new kingdom वाज प्रिजेंटिट नौन एज प्रोटिस्टा तो बियालोजिस्ट पे अरनस्ट हैकल 1888 में इन्होंने प्रोटिस्टा और प्रोटो प्रोटोस्टिस्टा भी बोलते हैं से प्रोटिस्टा आम लफजों में तो इसने यह तीसरी किंडम मुतारफ करवाई तो इस किंडम में कौन से जानदार रखे गए इनमें वो जानदार थे जो या तो प्रोटो से मिलते थे और या तो जानदारों से मिलते थे लेकिन कुछ करेक्टर उनके प्रोटो से भी मुक्तलिफ थे और कुछ जो उनके करेक्टर थे वो जानदारों य 1888 में डिसकरवर या हमारे सामने मतारफ करवाई हैं उसके बाद हमारे पास जो फॉर्थ किंडम है नाचीन फर्वेशन आन्स किंडम मुंलरा एक बेलाजिस्ट थे यह इचेटल इचेंटल नाइटीन थैंटर्म में तो मतारफ करवाई हैं एक प्रोटार्ट कुरियोटीक और दूसरे था यूपरीओटीक ठीक है फ़ुपरो का मतलब है पहले कैर्यो प्याज़ाइटिक का मतल न्यू का मतलब है यूकलियस मतलब अडमास ट्राइप आफ न्यू कलियास तो इन दो इन्ही बुनियादों पे न्यूकलियस की कैटनगराईशेशन पे किन्डमुनियरा की बुनियाद रख देजिए उसके बाद फिर साथ नानू ने गहर किया कुछ तो इस बात पे मुत्विक थे कि फंजाई और सेम इड ब्लांट्स और इनिमल कि बिट बाट्ट मैंडियूजिस्ट थिग दैट फंजाई इस एंडिफरेंट टाइप आफ और अरगनिजम हैं डिफरेंट केटरिजेशन और ग इंड़ वंजाई फांट किड़ फंजाई पो बना दिया गया निया फ्रिजेट किया गया था फ्टली सब्सक्राइब फंजाई इकांडार है डी कमपोजर्स ओडट केट टेख फूड फ्राम अधर अर्गनिजम्स एम रोल इंडी कंपोजेशन आफ और अर्गनिजम्स एट सेटरा यहां तक तो बात होगी मारे पास स्टेप बर स्टेप अब हमें एक डिटेल परनी है फाइव किंडम सिस्टम आफ रॉबर्ट विटाकर तो यह एक बहुत इंपोर्टन लॉंग क्वेस्टिन है फाइव किंडम सिस्टम आफ रॉबर्ट विटाकर या रॉबर्ट एच विटाकर भी उसे बोलते है तो इसने पाँच किंडम सिस्टम को मुनजम किया एक तरीके से जानदारों को औरेंज किया तो इसके मताबिक पहली जो तीन टेमे है वो मुनरा है मुनरा मुनरेंज ये जो मुनरेंज जानदार है देर्स्टूरेंट्स दीज़ दार तर यूनिक सेलूल प्रोक्रियोर्स ये सादा तरीन किसम के जानदार है यूग लीना वगयरा वगयरा ठीक है या बक्टेरिया, एमेपा, पेरामिशियम तो इसमें मुनिरा में को एड़ कर दिये गया तो ये होगी किंडम मुनिरा सेकंड नमबर पे जो इसने किंडम रखी वो थी परोटिस्टा तो परोटिस्टा में इसने वो जानदार रखे जो के पौदों से रिजेंपल करते थे और जानदारों से तो बिलकुल मुख्तलिफ थे लेकिन क्रेक्टर जानदारों के भी शो करते थे तो इनके अंदर अड़वांस मेडिया थी कि ये दोनों से डिफरेंट भी थे तो इसमें वो जानदार रखे गए जो पौदों और जानदारों से से तो थे लेकिन उनके क्रेक्टर मुख्तलिफ थे तो उन्हें परोटिस्टा किंड़म में रखा गया इसकी आप एक्जेम्पल ले सकते हैं यूगलीना ठीक है तो परोटिस्टा किंड़म में ये जानदार है इसमें मल्टी सेलूलर प्रोक्रियोड्स ठीक है जानदार रखे गए उसके बाद किंड़म प्लांटी प्लांटी किंड़म में मल्टी सेलुलर यूक्रियोड जानदार्म को रखा गया मल्टी सेलुलर कौन से यूक्रियोड बैट एड़ इस आर्ट ट्रॉफिक आर्गनिसम्स आट रचाउ इनका क्या क्या अटो अट्रॉफ्स एड दें देर स्टुडेंट्स नाम आता है कि इंडम फंजाइटा फोर्थ तो व्यूम फंजाइट अर्फंगे इंडम आर्गनिसम्स आर्म टी सेलुलर यूक्रियोड आइथर् प्रोक्रियोड अर्जूनुलर यूक्रियोड चेयर्ट हैमिंग रॉलींडी कंपोईशं आस्डर्ड बोडीज आफ एडगनिसमीशं एडि कंपोजित एड चेंगीन फो for their food and storage are known as fungi and five number pay any media animals are multi-cellular eukaryotics well developed organisms having categorizations different levels primary secondary tertiary and by modes of their food take age and they don't prepare their own food they take food from plants having outer troughs so this is five kingdoms of robert wittaker this is a question of five kingdoms of margulis and schwartz 1988 1988 1988 में साइं दो बैल जिस्ट थे एक था मार्गुलस और दूसरा था शिवार्स इन्होंने राबर्ट एच विटेकर का जो फाइव किंग्डम सिस्टम था उसको modified किया उसको modernize किया ठीक है जी तो इसके अंदर उन्होंने modification क्या की उन्होंने जानदारों को इन फाइव किंग्डम के अंदर जीन की बुन्याद पर जीन की बुन्याद पर on the basis of genetics on the basis of cellular modes on the basis of nutrition on the basis of absorption तो यह उन्होंने categorization रखके जानदारों को क्या नामी arrange किया हैं फाइव किंग्डम में that is the modification of फाइव किंग्डम सिस्टम भाइ मार्गलस एंड शुहार्स तो यह एक important short question है और यहां पे long question गौन सा बनता है फाइव किंग्डम सिस्टम और यह short questions है जितने भी होने पड़े तो यह था आज का आपका topic इंशाला next मिलेंगे अल्लाँ आफिस